अगले 24 घंटों के अंदर आपका समय आ जाएगा। Kumbh Rashi 3 November 2020। राशिफल चंद्र ग्रह की गणना पर आधारित है। राशिफल निकालते समय पंचांग की गणना और सटीक खगोलीय विश्लेषण किया जाता है। हमारे इस राशिफल में कुंभ राशियों का भविष्यफल बताने वाले हैं। इस वीडियो को देखकर आप अपनी दैनिक योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे। आज की इस वीडियो में आपके लिए नौकरी, व्यापार, लेन देन, परिवार, मित्रों के साथ संबंध, सेहत और दिन भर में होने वाली शुभ अशुभ घटनाओं का भविष्यफल बताने वाले हैं। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको Kumbh Rashi के बारे में बताने वाले हैं। 3 नवंबर के दिन आपका अच्छा समय आने वाला है। निजी जीवन की परेशानियां इस दिन दूर होगी। माता से सहयोग और स्नेह की प्राप्ति होगी। अचानक आपको धन लाभ मिलने के प्रबल योग भी नजर आ रहे हैं। कार्यक्षेत्र में स्थितियां आपके पक्ष में रहने वाली हैं। बड़े अधिकारी आपके कामकाज से बेहद खुश रहेंगे। सरकारी नौकरी करने वाले लोगों को मनचाही जगह पर ट्रांसफर मिल सकता है। साथ ही उच्च पद पर कार्यरत होंगे। प्रेम जीवन में आपको सकारात्मक रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए जानते हैं राशिफल की मदद से 3 नवंबर के दिन आपके सितारे कैसे रहेंगे। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस दिन का आपका समय सबसे पहले कैसा रहने वाला है। आपको अपना ध्यान अपने जरूरी कामों की ओर एकाग्र करना होगा और किसी भी काम में हड़बड़ी से बचना होगा। व्यापार से संबंधित कोई अच्छा अवसर आपको मिल सकता है। कुछ नई योजनाओं पर कार्य करने के लिए अच्छा दिन है। व्यापार के संबंध में की गई यात्रा में आपको सफलता मिलेगी। जीवन साथी के साथ आपके संबंध और अधिक मधुर होंगे। प्रेम करने के लिए भी अच्छा दिन है। हर मामले में आपका व्यवहार सकारात्मक रहेगा, जिससे आपके आसपास रहने वाले लोगों को प्रसन्नता होगी। आप दूसरों के सहयोग द्वारा कोई किसी बड़े काम को अंजाम दे सकता है। आपको अपनी मदद करने वाले लोगों की तारीफ भी करनी होगी। शिक्षा और कानून से जुड़े हुए मामलों में आपको सफलता मिलेगी। अपने निजी संबंधों में चल रही अनबन को सुलझाने के अवसर आपको मिल सकते हैं। आप किसी ऐसे व्यक्ति की मदद कर सकते हैं जिसे वास्तविक रूप में आपकी मदद की जरूरत है। नकारात्मक भावों को अपने मन में बिल्कुल भी जगह ना दे। कुछ लोग आपसे ईर्ष्या कर सकते हैं। दोस्तों, अगर हम कुछ ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो व्यापार और कार्यक्षेत्र में आपका सम्मान और अधिक बढ़ेगा। किसी परियोजना, निवेश और नौकरी को लेकर कोई बड़ा फैसला हो सकता है। कार्यक्षेत्र में किसी नई तकनीक को अपनाने से आपको फायदा होगा। आप अपनी मेहनत के बल पर आने वाले समय में कोई ऊंची छलांग लगा सकते हैं। नए लोगों से मेलजोल बढ़ाने में आपको अच्छा महसूस होगा। कई प्रकार के नए अनुभवों के कारण आपके दिमाग में कई प्रकार की योजनाएं होंगी।
मकान बदलने का विचार आपके मन में आ सकता है। किसी यात्रा का प्रोग्राम भी बन सकता है। आपका मन बहुत शांत रहेगा। नए मित्रों से आपकी मुलाकात हो सकती है। आप कुछ अहम निर्णय ले सकते हैं या कोई आपसे किसी प्रकार का बड़ा वादा भी कर सकता है। अगर हम धन राशिफल की बात करें तो इस समय आप किसी भी अवसर को अपने हाथ से जाने नहीं देना चाहते, इसलिए अपनी भावनाओं पर काबू रखकर आप अपने साहस का प्रदर्शन करेंगे। अपने कौशल का प्रचार करने से पीछे ना हटे। अपने शौक जैसे कि फोटोग्राफी, संगीत या नृत्य को अपने दैनिक जीवन का हिस्सा बनाएं। कार्यस्थल में मिली प्रसिद्धि आपको लंबे समय तक भौतिक सुरक्षा और सफलता प्रदान करेगी। आगे बढ़ने और अपने सपनों को पाने के लिए आज का दिन बढ़िया है। कुछ अप्रत्याशित करियर और नौकरी के मौके भी मिल सकते हैं। जीवन में उपलब्धियों से अधिक आपका दृष्टिकोण मायने रखता है। दोस्तों, अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो कार्य क्षेत्र में आपको बहुत ही ध्यान से काम करना होगा। अगर आपने पूरे ध्यान से काम नहीं किया तो आप इच्छित परिणाम नहीं प्राप्त कर पाएंगे। आप उस काम को चुन लें जिसे आप सबसे पहले करना चाहते हैं और मन लगाकर उसे पूरा करने की कोशिश करें, तभी आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकेंगे। अगर हम लव राशिफल की बात करें तो छोटे भाई बहन के साथ किसी ट्रिप का मजा ले। संचार के माध्यम से आप अपने प्रियतम को अपने करीब पाएंगे, जैसे उसे पत्र या प्यार भरा संदेश लिखकर। इस सुनहरे अवसर को हाथों से जाने न दे। धन का घाटा होने की स्थिति में अपने खर्चों को नियंत्रित करें। कड़ी मेहनत और अन्य कार्यों के लिए भी आज का दिन बेहतरीन है, मगर इनमें अपने प्रेम संबंधों को नजरअंदाज बिल्कुल भी ना करें। अपने महबूब के साथ खरीदारी करने या फिल्म देखने के लिए जाएं और अपने जीवन में उसके महत्व को बढ़ाएं। आप अपने संबंध को लेकर जितना प्रयास करेंगे उसका प्रभाव लंबे समय तक आप दोनों को आनंद देगा। अगर हम स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो आपके बालों की समस्या है तो अब वह सुधरती नजर आएगी। आप इसका स्वागत करें और इस बदलाव का इस्तेमाल अच्छा महसूस करने और स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने में करें। तो दोस्तों, यह थी Kumbh Rashi के बारे में। अब बात करते हैं आपकी चमकती किस्मत की ओर इशारा करती है सपने में दिखाई दी ये चीजें। हर व्यक्ति सोते समय सपने देखता है, जो कि एक सामान्य क्रिया है, लेकिन स्वप्न शास्त्र के अनुसार आपके द्वारा देखा गया सपना विशेष महत्व रखता है और इसका एक विशेष अर्थ भी होता है। जी हाँ दोस्तों, सपने आपके जीवन में शुभ अशुभ संकट को दर्शाते हैं। आज इस वीडियो में हम आपके लिए कुछ ऐसे सपने लेकर आए हैं जो आपकी चमकती किस्मत की ओर इशारा करते हैं और उज्जवल भविष्य को दर्शाते हैं। तो आइए जानते हैं इन सपनों के बारे में। सबसे पहला है सपने में खुद को ऊंचाई पर चढ़ते देखना।
सपने में खुद को ऊंचाई पर चढ़ते देखना भी शुभ संकेत है। इसका मतलब है कि नौकरी व व्यवसाय में आपको तरक्की मिलने वाली है। साथ ही आपकी आर्थिक समस्याएं भी दूर होगी, जिससे आप अपने बिजनेस में बढ़ोतरी करेंगे। वहीं आप भूमि व वाहन खरीदने का भी मन बनाएंगे। दोस्तों अगला है सपने में हाथी पर सवार शनि महाराज। अगर आपने सपने में हाथी पर सवार शनि महाराज को देखा तो यह बहुत ही सौभाग्य माना जाता है। इस सपने के देखने से न सिर्फ आपकी किस्मत चमक सकती है, बल्कि आपको कारोबार में अपार वृद्धि होगी। साथ ही कहीं से खूब सारा धन भी मिलेगा। अगर किसी व्यक्ति पर ढैया व साढ़े साती चल रही है, उसने यह सपना देखा है तो उसको शनि के प्रकोप से मुक्ति मिलती है। अगला है सपने में देखा आम। स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में आम खाते देखना एक शुभ संकेत है। इसका मतलब है कि आने वाले समय में संबंधित व्यक्ति को संतान की प्राप्ति होने वाली है या फिर उनसे शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। साथ ही यह सपना धन प्राप्ति का भी संकेत देता है। अगला है सपने में नाचते हुए मोर को देखना। स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर आपने नाचते हुए मोर को देखा है तो यह आपके लिए शुभ संकेत है। इसका मतलब है कि घर में आपके खुशी आने वाली है और करियर में ग्रोथ मिलने वाला है। अगर मोर मोरनी की जोड़ी एक साथ दिखाई दे तो शादीशुदा लोगों के लिए शुभ माना जाता है। अगला है सपने में सफेद सांप। सपने में सफेद सांप को पैर पर काटते हुए देखना भी शुभ संकेत माना जाता है। इसका मतलब है कि कामयाबी आपका इंतजार कर रही है और धन प्राप्ति की बहुत ज्यादा संभावना है। साथ ही किसी भी तरह के कर्ज से आपको मुक्ति मिल सकती है। तो दोस्तों यह थे कुछ सपने जो कि आपकी चमकती किस्मत की ओर इशारा करती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।